नमस्कार, सुप्रभात दोस्तों। देखिए, इंडिया में अभी जिस तरीके का माहौल और जिस तरीके से इंडिया ग्रो कर रहा है, तो क्या होता है कि पड़ोसी जो होता है ना, सामान्यतः मैं पड़ोसियों की बुराई नहीं कर रहा, सौभाग्य से मेरे को बहुत बढ़िया पड़ोसी जो है वो मिले हुए हैं, लेकिन सामान्यतः पड़ोसी का व्यवहार ये होता है, मानवीय स्वभाव है कि जब किसी आपकी तरक्की होती है तो पड़ोसी थोड़ा सा कहीं ना कहीं ईर्ष्या का भाव रखता है। और हम तो ऐसे पड़ोसियों से घिरे हुए हैं जो हमारे लिए न केवल ईर्ष्या का भाव रखता है, बल्कि खुले और छद्म दोनों ही रूपों से हमें कमजोर करने की और हमें बर्बाद करने की ताकत रखता है, चाहे वो सैन्य रूप में हो, चाहे आर्थिक रूप से हो, चाहे पॉलिटिकल रूप से हो। दुर्भाग्य से उसके ये उसकी इच्छाएं आज तक ना तो कभी पूरी हो पाई हैं और ना ही अब ऐसा लगता है कि आगे पूरी होंगी, क्योंकि अभी जो हमारा बड़ा पड़ोसी है हमारे ईस्टर्न पार्ट पे, उसके लिए हमने तैयारी शुरू कर दी है। हम लेकर आ रहे हैं rafale. rafale के बारे में आप सबको पता है, मैं पॉलिटिकल उसमें नहीं जाऊंगा, लेकिन rafale एक बहुत बड़ी ताकत थी जो हमें चाहिए और rafale की इंपॉर्टेंस वर्ल्ड लेवल पे है, one of the finest aircraft है जो वर्ल्ड में इस समय मूव कर रहा है, एक्टिव है। मेरा नाम है ऋषि सुधांशु पांडे, रैंक 20 RS 2018, और ये जो दोनों तीनों जानकारियां हैं ये केवल आपके डाउट्स क्लियर करने के लिए, सिविल सर्विसेज या पर्सनल अटेंशन के लिए। अच्छा, एक चीज और मैं बता दूं, फेसबुक में कई बार ऐसा होता है कि स्पैम फोल्डर में भी आप लोगों के मैसेज चले जाते हैं, तो ऐसा मत सोचिएगा कि मैं नहीं भेज रहा हूं, तो कभी-कभी मुझे चेक करने में थोड़े से टाइम लग जाता है। कुछ मैसेजेस हैं, कईयों के मैं रिप्लाई कर चुका हूं, कुछ के मैं रिप्लाई कर रहा हूं, तो हैव पेशेंस। चलिए अब चलते हैं न्यूज पे। अच्छा, न्यूज बताने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि जब भी आप लोगों को ऑथेंटिक न्यूज लेनी हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कह रही है, अगर आपको श्योरिटी चाहिए तो जाइए सबसे पहले pibgov.in पे। ये वो वेबसाइट है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, जिस आज सुबह भी मैंने जो लेक्चर बनाया था वो यहीं से कंसल्ट करके बनाया था। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जितनी भी नोटिफिकेशन निकालता है, जितनी भी सूचनाएं देता है, पीआईबी के माध्यम से देता है। और आपको किसी भी मिनिस्ट्री से संबंधित है तो यहां जाएंगे आप। जब आप ये वेबसाइट खोलेंगे, जब भी आप वेबसाइट खोलेंगे वहां पे ये पेज खुलेगा, यहाँ पे आपको मिनिस्ट्री पे जाना है, मिनिस्ट्री जो भी है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, अलग अलग मिनिस्ट्रीज हैं। डेट आप यहाँ लिखेंगे, मंथ लिखेंगे, इवन इसमें शायद 2018 तक आपको चीजें मिल जाएंगी, उससे पहले की जो है वो आर्काइव्स में हो जाती हैं, एग्जैक्टली याद नहीं है, चेंजेस हो सकते हैं। कुल अलग अलग जितने पर डे में जितने भी आर्टिकल्स आते हैं वो सब यहाँ आते हैं। मैंने कवर किया है induction ceremony of Rafale aircraft into 101 squadron on 28 July 2021। EAC क्या है, जो ईस्टर्न एयर कमांड है वहां पे वो क्या है, इससे पहले क्या rafale को किसी और में भी इंडक्ट किया गया, rafale को ईएसी में इंडक्ट क्यों किया गया, क्या कारण है, ये तीनों चारों जो सवाल हैं इनके अभी मैं जवाब देता हूं। पहले देख लेते हैं, देखिए rafale को मिली कैनन की सवारी। देखिए जब भी एयरफोर्स में किसी इस तरीके का फाइटर प्लेन या फाइटर जेट आते हैं तो उनको कैनन की सलामी दी जाती है। इसके साथ साथ देखिए हिंदुस्तान टाइम्स ने भी इस न्यूज को कवर किया और बताया है कि 17 गोल्डन एरो जो स्क्वाड्रन था वहां पे पहले ही सितंबर में लास्ट ईयर rafale को इंडक्ट कर लिया गया। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि 17 गोल्डन एरो जो स्क्वाड्रन है इंडिया में कहां पे स्थापित है। ये है rafale जी जो है, बहुत शानदार लग रहे हैं उड़ते हुए। देखिए मिसाइल्स जो होती हैं इस तरीके से रखी जाती हैं और इस तरीके से इनको ड्रॉप किया जाता है जब भी ये फाइटर जेट अपने टारगेट की तरफ मूव करते हैं। इंडिया टुडे ने भी इस न्यूज को कवर किया। सेकंड rafale स्क्वाड्रन मैं पहला बता चुका हूं कि 17 गोल्डन एरोज में पहले भी इंडक्ट हो चुका है और इसे वाटर कैनन के सल्यूट भी मिला है। ये वो टीम है जो हमारी rafale को संभालने वाली है। देखिए Indian air force world level की one of the finest air force है और 1962 चाहे या 1965 और 1971 के साथ साथ 1999 की कारगिल वॉर में एयरफोर्स का जो रोल था बहुत शानदार था। पाकिस्तान से हमने लगातार जो तीनों युद्ध जीते उसमें कहीं ना कहीं एयरफोर्स ने बहुत ही क्रिटिकल रोल प्ले किया। तो जय हिंद और मेरा सल्यूट है हमारे सारे फाइटर्स उन लोगों को। द प्रिंट ने भी इस न्यूज को कवर किया। hasimara air base है, मैं पूरा बता देता हूं अभी आपको। देखिए ये तो है न्यूज, उन्होंने साफ साफ बताया कि formally inducted Rafale aircraft into 101 squadron at air force station Hasimara Eastern Air Command. ये कहां पे लोकेटेड है अभी मैप में बताऊंगा। एयर चीफ मार्शल थे, वो पहुंचे थे वहां पे और उन्होंने इस चीज को इंडक्ट किया। एक चीज और समझने की है कि ये ट्रेडिशन होता है, मैंने पहले ही बताया कि वाटर कैनन से सैल्यूट देना। सीएस ने साफ साफ कहा है कि हाशीमारा में rafale की जो इंडक्शन किया गया बहुत प्लान करके कहा गया है, क्योंकि इस समय ईस्टर्न सेक्टर में आईएफ की कैपेबिलिटी को मजबूत करना बहुत ज्यादा जरूरी है। 101 स्क्वाड्रन एक बहुत ही रेपुटेटेड, बहुत ही इज्जतदार, बहुत ही कर्मठ स्क्वाड्रन रहा है और इस स्क्वाड्रन की स्थापना मई 1949 में हुई थी पालम में। उसके बाद इसने Harvard, Spitfire, Vampire, Sukhoi 7, MiG 21 M जैसे एयरक्राफ्ट है उनको भी हैंडल किया है। इसके साथ साथ देखिए अब मैं आपको बताता हूं, ये है अपनी ईस्टर्न एयर कमांड जो कि शिलोंग मेघालय में स्थापित है। पहले इसका हेडक्वार्टर कहीं होता है, उस पर ज्यादा चर्चा नहीं करूंगा, अभी यहाँ पे शिलोंग में है और ये लगभग तेरह जो राज्य है उनको कवर करता है, सिक्किम को भी और सेवन सिस्टर्स को भी कवर करता है, वेस्ट बंगाल को भी कवर करता है और इसके अलावा बिहार और उड़ीसा जैसे जो स्टेट्स हैं उनको भी कवर करता है। ये है ईस्टर्न एयर कमांड की कहानी। इसमें साफ साफ, अच्छा अगर आपको मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस या फिर अपने फोर्सेस से के बारे में पता चलना करना चाहते हो तो ये वेबसाइट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, वहां से इनके बारे में आप सिंपल तरीके से पता कर सकते हैं। मैंने इस चीज को कवर भी किया है यहाँ पे, नेक्स्ट स्लाइड में बता दूंगा। देखो ईएसी जो है मैंने पहले बताया कि सॉरी तेरह नहीं बारह स्टेट्स हैं उनको कवर करता है। ईस्टर्न स्टेट्स हैं सारी, seven north eastern state, seven sisters, Sikkim, West Bengal, Bihar and parts of Orissa and Jharkhand. लगभग तीन लाख स्क्वायर किलोमीटर को ये कवर करता है और 6300 किलोमीटर लॉन्ग इंटरनेशनल बाउंड्री है जो किसके साथ, china के साथ। देखिए नेपाल, भूटान, हाँ कभी कभी म्यांमार के साथ दिक्कत हो सकती है, बट बांग्लादेश, नेपाल, भूटान ये बड़ा इशू नहीं है। इशू आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं क्या है। एक बड़ा जो कीड़ा है वो घूम रहा है, परेशान करने की कोशिश कर रहा है, तो उससे बचना है। ये जो हेडक्वार्टर मैंने पहले बताया कि शिलोंग में, जिसे कि स्कॉटलैंड ऑफ ईस्ट कहा जाता है, कि अगर आप लोग को घूमने का प्लान बना भी रहे हैं तो मैं खुद कहना चाहूंगा कि नॉर्थ ईस्ट एक बहुत ही शानदार जगह है, बहुत ही सुंदर जगह है, जिसको अभी तक हम लोगों ने एक्सप्लोर नहीं किया और बहुत ही सौम्य और साधारण और सरल लोग वहां रहते हैं। तो मैं उन लोगों को व्यक्तिगत रूप से, कुछ मेरे मित्र भी हैं नॉर्थ ईस्ट के, बहुत ही बढ़िया लोग होते हैं, उनके अपने तरीके होते हैं, उनकी संस्कृति है, बहुत शानदार संस्कृति है। घूम के आइए और इंडिया की जो इनक्रेडिबल इंडिया है जिसको हम देख नहीं पाए हैं उसको एंजॉय कीजिए। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ये मैंने पहले ही बता दिया कि परमानेंट एयरबेस जो है चाबुआ गुवाहाटी में था और कई अलग अलग जगह तेजपुर, सिलचर, इन सब चीजों को कवर करता है, ठीक है। और रिमोट एरिया जो है कंट्री में उनको फार ईस्ट तक भी सप्लाई प्रोवाइड करता है। ये है मेजर एयर बेसेस। देखो हर एयर बेस में आप अलग अलग तरीके के जो एयरक्राफ्ट है उनको पाएंगे। अगर मैं MiG M I seventeen V five की बात करूं तो आपको लेह में मिलेगा। अगर मैं चाबुआ की बात करूं तो सू थर्टी जैसे सुखोई भी कहा जाता है, सुखोई एम के आई है, जैगुआर है कार निकोबार में स्थापित है, जामनगर में भी जैगुआर है। और अगर मिराज 2000 की बात करूं तो ग्वालियर एयरबेस में आप ये जो हमारे यहाँ पठानकोट के बाद जो हमने सर्जिकल स्ट्राइक की थी वो ग्वालियर एयरबेस से ही गई थी। जो अभिनंदन साहब थे वो ग्वालियर एयरबेस जो था वहीं से संबंधित थे। ये origin of eastern air command है, अगर आप लोग इसके बारे में जानना चाहें तो इस वेबसाइट पे जाके जान सकते हैं, इस पे ज्यादा चर्चा नहीं करूंगा मैं। तो भारत ने पूरी तैयारी कर ली है कि अपने बॉर्डर्स को संभालने के लिए। मैंने आज सुबह ही बताया कि डीआरडीओ ने एक एंटी ड्रोन सिस्टम बना लिया है जो कि मेक इन इंडिया है, सारी टेक्नोलॉजी हमारी है। हम उन चुनौतियों से जो कि हमें रोजमर्रा में मिलने वाली हैं उसके लिए बहुत ही मजबूत तरीके से आगे बढ़ रहे हैं और बहुत ही दूरदर्शिता के साथ आगे बढ़ रहे हैं। बस एक नागरिक के रूप में आपको, मुझे और हम सबको यह विश्वास रखना होगा कि सरकार को जब आवश्यकता पड़े तो हमें समर्थन देना चाहिए और सम्मान करें। जब भी आपके सामने से कोई भी फौजी या कोई भी एयरफोर्स, किसी भी आर्म फोर्सेस का व्यक्ति जाता है, सीआरपीएफ है, सीआईएसएफ है, उनको स, उनको सल्यूट करें, उनको नमस्कार करें, उनके लिए तालियां बजाएं। It gives it it works as a moral booster. उनका जो मनोबल है वो बहुत ज्यादा बढ़ेगा। मेरी आप सबसे यही आशा है। इसी के साथ दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।